यार अगर आप office में काम करते हैं या अपने गर में काम करते हैं अगर आपको बज़े नाइटी ताउन से लेके दो लाग है as a developer भी काम करना है as a creator भी काम करना है तो यार यह video specially आपके लिए उन्हें वाली plus है अगर आपका बज़े नाइटी ताउन से कम है यार मैंने पहले ही वीडियो की है मेरे चैनल पर आपको देखने को मिल जागी तो start करते हैं अगर आपको बज़े नाइटी ताउन से लेके वान लाग टैन थाउन हो जाता है इस प्राइज रेज की बात कर लेते हैं इस प्राइज रेज में मैंने रखे हैं वही 2 लाग तो अगर आपको एक simple design चाहिए उसके साथ साथ आपको specification loaded चाहिए मैं आपके लिए भी laptop बताऊंगा उसके साथ भई अगर आपको like stylish डिजाइन चाहिए अज़ा creator काम करना है ज़ा developer काम करना है video acting भी करना है gaming भी करना office work के लिए भी चाहिए मैं आपके लिए भी बताने वालों तो बात करते है number two की number two पर यार मैंने रखा HP Omen को तो बही अगर आपको एक simple design के साथ साथ आपको मतलब इतना भी simple design नहीं है इसका आपको simple design के साथ साथ अगर आपको यार specification के recording पूरा loaded laptop चाहिए आपके लिए ये laptop perfect deal हो सकती है आपको बहुत बसंद आने वाला है इसमें आपको 8GB RAM भी मिल इसकी display quality भी बहुत अगड़ी है आपको window 10 देखने को मिल जाते है latest version के साथ उसमें आपको i5 भी मिल जागा आपको i7 भी देखने को मिल जागा processor भी बहुत अगड़ी मिलेंगे 10th generation के साथ दोनों ही देखने को मिलेंगे उसके बाद हम बात कर एगर आपने office work में काम करना को heavy software पर काम करना या कोई loaded file पर काम करना आप इजली नॉबली कर सकते हो ठीक है लास्टीम के लिए ये laptop perfect है उसके साथ साथ अगर आपने graphic design के लिए लेना animation के लिए लेना है photo editing करने है आपके लिए भी perfect deal हो सकते है अभी number one की बात करते है number one पर यार मैंने रखिया असूस रॉ पर भी यूज़ कर सकते हैं लाप सिंग करने हैं वीडियो एक्टिंग करने हैं आप सभी के लिए ये laptop perfect deal हो सकते है प्लस इसमें बैक सैड में आपको LED lighting देखने को मिल जाए जो कि आपको कस्टमाइज कर सकते हैं इसके स्पैसिटिकेशन पूरे लूटर मिल जाते हैं आपक GTX Graphic car भी मिल जागा आपको Ryzen 5 भी मिल जागा आपको Ryzen 7 भी देखने को मिल जागा उसके बाद हम बात करें इसके लाइक इसमें आपको 8 GB RAM भी मिल जागी इसमें आपको 16 GB RAM भी मिल जागी मतलब जितना पर करोगे उसके according आपको specification मिल जाएंगे इसका budget range की बात करोई ये 90 स्टार्ड हो जाता है दो लाग चे पजड़ तब तक सल जाता है आप एक बाद चाहवर कर लोड़ी ना आपको बहुत पसंद आने वाला है इए यार मिन स्प्रसिफिकेशन में आपको दोनों लैप्टॉप के बता दिया दोनों लैप्टॉप बहुत ज्यादा तगड़े देखने को मिल जाते तो आप देख लेना जो भी आपको पसंद आता है आप ले सकते हो प्लस आपको ये दोनों पसंद अगर नहीं आते तो कोई इशू प्राउब्लम नहीं है यार मैंने सभी के प्रवाइड की हैं अगर आपको बचे लेकर वाल लाग तक भी हो जाता है यार इस बज़र रेंज में आपको चार पंच लिंक दिए हूं है डिस्क्रिप्शन बाक्स में देखने को मिल जाएगे आप चाहूर कर लेना तो आगे बात करते हैं अगर आपको बज़र आपको बहुत प्रीमियम टेच देने वाले हैं बहुत क्लासी टेच देने वाले तो अगर आपको एक डिजाइन भी मैटर करता है उसके साथ स्पैसिफिकेशन भी लोडड़ जाहिए ये दोनों लैप्टॉप आपके लिए पॉफेट डील हो जकते हैं मैं बात कर रहा हूं Microsoft Surface Book 3 की एंड मैं बात करूँ HP Spectre X360 की ये दोनों लैप्टॉप बहुत ज्यादा सही हैं बहुत ज्यादा अपर है मैं बात करूँ Microsoft Surface Book 3 की तो ये 2-in-1 लैप्टॉप है प्लस इसके स्पैसिफिकेशन बहुत अगरे मिल जाते हैं आप ऐसा लैप्टॉप भी यूज़ कर सकते हो ऐस इसको यूज़ कर सकता आपको 8GB RAM भी मिल जागी आपको 16GB RAM भी मिल जागी आपको 32GB RAM तक भी मिल जागी आपको 4GB Graphic Card भी मिल जागा आपको 6GB Graphic Card भी दीखने को मिल जागा जितना भी गरोगे इसको आपको Specification मिल जाएंगे आगे बात करते हैं अगर इस लैप्टॉप की बाद गुरूप तो भी अगर आपने ऐसा क्रेटर यूज़ करना है ऐसा ड्वालपर यूज़ करना है प्लस उसके साथ साथ भी अगर आपने ऑफिस पर्क में यूज़ करना है ऐसा काउंटिंग करते हैं तो यूज़ मैंने आपको दोनों ही लैप्टॉप की बता दिये तो दोनों में से जो भी आपको पसंद आता है आप उसके और जा सकते हो अगर मैं होता है तो भई मैं आ जाता है अच्छी स्पैक्ट्राइक्ट्राइक्स 3600 की और विकरस मुझे उसके इसका डिजाइन आपको बहुत जादा सभी देखने को मिलता है और जाते हैं दोनों कलर सको बहुत जाधा सूट करते हुँ कर लेते हैं अगर आपको बशे हैं तो यह इतना कहना चातो 5icki 26 ब पर काम करना है जा ड्वाइल पर काम करना है क्रेटर काम करना है 16 GB RAM आपके लिए पॉफटर पर काम करना चाहते हो वो smoothly आपका रन हो जागा कोई भी प्राउब्लम नहीं आएगी आप लांग टैम पर लाप्टाप को यूज़ कर सकोगे मैं बस इतना आपको कहना चाहते हो तो यार में से जो भी आपको पसंद आता आप उसके और जा सकते हो तो यार अभी मैंने आपको इतने लाप्टाप बता दिया तो अगर आपको मेरी पिच्च लगए यार वीडियो को लाइक करते होना, कमेट करते हो तो मैं कम करने की ट्राइग गड़ता हूं पलस मैं आपको कहा देना चाहता हूं मैंने सभी के लिंक पर वायड की हूं अगर आपने अपना भी PC बिल्ड करना उसका भी मैंने आपको सभी लिंक पर वाइड किया है आपको देखने को मिल जाएंगे जो भी आप लेना चाहते हो या करना चाहते हो आप कर सकते हो तो यार अभी में वीडियो यहीं पर हो जाते कर था तम अगर आपको में विच्छी कर सकते हो